असलाम वालेकुम फ्रेंड्स आज हमारा जो वीडियो है वो अधनान भाई के बकरों के उपर है जो की लखनाव से बिलॉंग करते हैं नवाबों की बस्ते से बिलॉंग करते हैं इसलिए वाड यूज़ कर रहा हूं क्योंकि उनके बकरे आप देखेंगे तो किसी नवाब से कम नहीं देखेंगे आपको उनके बकरे चलिए आएए देखते हैं उनके बकरे इंजॉय करते हैं वीडियो इनका आप बकरे देखेंगे आगे वीडियो में पुरा तो आपको समझ में आएगा ये बर्बरी ब्रीड में फामिंग करते हैं और इनके बकरे जो देख रहे हैं माशाला स्क्रीन पर ये सब माशाला सेल फीडिंग पर तैयार हुए बकरे हैं स्क्रीन पर इतने हेवी बर्बरी गोट्स में ये विल इनका फार्मिंग का तरीका एकड़म यूनीकãy और डिफरेंट है juven हमेशा देखा हैं कि लोगों को बकरे तैयार करते हैं यो षूजद ब्रीड तैयार करते हैं कोई कोई तोता पूरी पालते हैं कोई पंजाबी पालते हैं कोई कोटा पालते हैं और बहुत कम हम देखते हैं कोई बर्बरी ब्रीड में इतना इंट्रेस्ट से काम करता हो दोस्तों यह सब सेल्फ फीडिंग गोट्स है इनको कोई फोस फीडिंग नहीं किया जाता है आप वीडियो में भी देखते होंगे के बकरे कुछ से खा रहे है कुछ से उनको फीडिंग डाला जा रहा है और वो खुछ से खा रहे हैं फीडिंग में इनका जाहत अर्मोसली चना, मक्का, जव ये तीन चीज़ का मिक्शर रहता है और उपर से मिनरल्स विटामिन्स की जो मिक्स आता है वो भी इनको फीडिंग में दिया जाता है और माशाला हम देख रहें कैसा खिदमत किया जा रहा है बकरों की पाला जा रहा है दिन भर कपड़ा मारा जा रहा है बकरों पे और उनको पाल के ऐसा तयार किया जा रहा है माशालला हमने एक-दो बकरे तयार करते वे तो अक्सर देखे है पर फर्स टाइम 60 बकरे कोई इस तरीके से तयार कर रहा है और सेल के लिए तयार कर रहा है फर्स टाइम मैं देख रहा हूँ इस्ट्री में और उनकी मेंनत जो है वो दिख रही है, स्क्रीन पर हम लोगों को दोस्तों इनके पास कोई regular बाड़ा नहीं है, कोई feeding ट्रे नहीं है जैसे regular farm में कोई setup होता है, साफ सफाई का system होता है, feeding का system होता है वैसा यहाँ पर कुछ भी नहीं है, बस कुछ लोग हैं और लगे हुए हैं बखरों के पीछे उनको खाना खिलाते हैं, घमेले में खाना खिलाते हैं, और अगर कुछ गंदगी निकलती है बखरों की तुछ वक्रों की तूची को साफ हो जाती है। दोस्तों इनकी farming का तरीका बहुत डिफरेंट हैं, बहुत यूनिक हैं। मैंने अकसर लोगों को डिफरेंट ब्रीड्स पर काम करते देखा है, कोटा, सुजोसोजत, सिरोई, हैदराबादी, अजमेरा, गुजरी, बट बहुत कम बर्बरी ब्रीड में किसी को काम करते वे देखा है, अधनान भाई उन में से एक है, काफी टाइम से मैं अधनान भाई को परस्नली जानता हूँ, उनसे मेसेज पर बात होती है, उनसे फोन पर बात होती है, और फर्स टाइम मैं उनकी वीडियो आपके लिए शेर कर रहा हूँ, दोस्तों, देखिए इनके पास ना कोई बाड़ा है, ना कोई फूट ट्रे है, ना कोई फार्म का सेट अप है, बस कुछ लोग लगे हुए हैं, मैनत कर रहे हैं, बकरों को उपर बकरों को तयार कर रहे हैं, बस घमिले में इनको चारा दाल लिया जाता है, बकरे कुछ से चारा खाते हैं, मुझ से खाना खाते हैं, और कोई force feeding नहीं हो रही आप वीडियो में देख सकते हैं बकरो को और माशालला टोटल 60 पीसेज, 60 नग इनके पास बरबरी के है जो for sale के लिए है और माशालला सब एक से बढ़कर एक है जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं इस माशालला एक छोटा टुन-टुन हाती दिखेगा आपको ये दोस्तों दूसरी बात मैंने ये नोटिस किया है इनके फार्म पर के गंदगी जरा भी नहीं दिखेगी आपको बकरों पर ये बकरों के आसपास अगर गंदगी होती है गंदगी निकलती है तो उसी वक उसी को साफ कर लिया जाता है यहाँ पर इतने लोग लगे हुए है बकरों की मेहनत के पीछे आप देखेंगे और उनकी मेहनत रंग लाई है मैं तो ये बोलूँगा माशालला बकरे इतने खुबसूरत है इनके पास टोटल साट नग है जो फॉर सेल के लिए है जिस भाई को भी इंटरस हो बर्बरी ब्रीड में हैवी बर्बरी टुन टुन बकरों के जो शौक रखते हैं वो कॉंटक कीजिए अर्दान भाई को नमबर गुमाई है उनका स्क्रीन पर मैं उनका नमबर शेयर कर दूँगा और वीडियो के एंड में भी उनका नमबर डिस अगर लखनों के आसपास आप रहते हो तो इजी ली ट्रांसपोर्टेशन भी आपको मिल जाएगा या आप खुद विजिट करके उनसे बात चीत करके बखरा पसंद करके ले सकते हैं जो आउटसाइड लखनों में है तो उनका तो कुछ इस बार लॉगडाउन के वेजिसे ट प्रांसपोर्टेशन का दिक्कत तो जरूर आईगी बट इस साल नहीं तो अगले साल आप लगा अधनान भाई से कॉंटैक्ट जरूर कर सकते हैं या फिर आपको अपना बखरा अगर इनके पास रखवाना है या शुरू से आप लेके परचेस करके इत तक के लिए नेक्स् प्राइस रेनज की इनके बहम अधनान भाई करां से स्टार्टिंग कैंटेश के संब यह विप अधना छंव की अधना बनार इनक TS 5 हैं का सिस्टाइब बहूर्ट करेंगे प्राइस संबंभी मैंट इनको बतार सुन नहीं अदिरेंग और आपको वीडियो भी दे पाएंगे ने ने बकरों की और प्राइस रेंज भी इग्जैक्ली बता पाएंगे तो प्राइस के लिए तो आपको अधनन भाई को ही कॉंटेक्ट करना पड़ेगा अगर आपकी भी स्टोरी कुछ ऐसी ही यूनिक है तो हमें बताए हम आपकी स्टोरी शेर करेंगे लोगों के साथ में आपका एक्स्पिरेंस शेर करेंगे आपके जो व्यूज है वो लोगों तक के पहुचाएंगे अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आये तो आप लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और बेल आइकॉन जरूर दबाईएगा उसका काफी इंपोर्टन्स है आज यूटूब फील में हमने नोटिस किया है सो बेल आइकॉन जरूर दबाईए और कुछ भी चेंजेज अगर आपको हमारी वीडियो में देखना है या फिर कुछ अलग देखना चाहते हो तो हमारे साथ शेर कीजिए कमेंट में और आज के लिए बस इतना ही अलाँ आफिस किया है झाल झाल